सास्रीकार तुसी वेख रहे हो पंजाब मेल यूएसे टीवी मैहा संजीब याश्खना इंडिया इंटरनेशनल सब तो पहला गाल शुरू कर दे हां अमेरिका दे स्टार दी अमेरिकन स्टार डॉनल्ड ट्रॉंप फॉर्मर प्रेजिजेंट अफ अमेरिका ही इस एस्टार येस उन्ना दा जिड़ा केस है बनी हश केस उदे वेचो ननो रिलेक्सेशन मिली है कोट ने किया कि एलेक्शन्स तो बाद एदे होते अपा फैसला लेना है सेंटेंस उस तो बाद होएगा कुछ एक औरता ने ने इल्जाम लगाए ने और जो मर्द दे होते इल्जाम लग सकते ने औरता वलो याने डॉनल्ड ट्रॉंप टा क्रेक्टर असैसिनेशन ये भी नाल चॉलदा पर और भी बड़े केसिज ने सेक्स स्केंडल मनी दिती गई और कुछ डॉकिमेंट्स सिक्योरिटी दे नाल चुड़े होए तमाम तरह ने गल्ला हो रही है ने खैर एक प्रेशर है और इस प्रेशर दे नाल नाल सेकंड टाइम प्रेजिजेंट आफ अमेरिका बनना चौन देने हिस्ट्री रिपीट करना चौन देने क्योंकि अमेरिका नो ग्रेट बनाना या सो अपने आप दे विच एक स्टार ने ना क्योंकि इनने प्रेशर लें तो बाद भी ओफिर तो इलेक्शन दे विच सरगर्म में सो इस वकत जो महौल है अमेरिका दे तर्तिदे होते इलेक्शन दा उदे विच एक इश्यू बहुत जादा जो असर करदा पे है रिप्रोडक्शन रिप्रोडक्टिव इजडे राइट्स ने मतलब अबॉर्शन दा इश्यू माई बाडी माई चॉइस कामला हैरिस दे व्यूज अलग ने डॉनल ट्रम्प दे व्यूज बदल पहने कदी कोज ते कदी कोज उन देखो कि एश्यू किते तक किनों जिता सकदा है ते किते तक किनों हरा सकदा है यह बहुत जादा डॉमिनेट कर रहा है और एक पहला भी बड़ा इश्यू चलिया सी नो टैक्स ओन टिप्स एवी एक बड़ा इंपॉर्टेंट इश्यू र जी साइड दे उते खेड़ना शुरू कीता के नैशनल सेक्योर्टी नो सामने रख के ही आसी ट्रेड पॉलिसी बनावाँगे, बिजनस पॉलिसी बनावाँगे, के बाकी मुल्का देना आध साधा ट्रेड कितना दा रहना चाहिए है, बट कितना किते आसी देख देया कि दो म पार्टी जदो भी पाबर्च होंदियाने, ट्विस्ट एंड टर्न्स कारी लें दियाने, और किसी ना किसे गाल नो मुक रख के फैसले थोड़े डिफरेंट आ जान देने, ट्रेड पॉलिसी दे, बिजनस मैटर्स दे वेच, उस चीज़ दे हुते, जदो अमेरिकन पबलि यह एक और्गूमेंट हो सकती है, निशनल सेक्यूरिटी वी एक और्गूमेंट हो सकती है, बाट तॉसी आईसोलेट नहीं नहीं कर सकता है, अपनी एकॉनमी नो के सब कुछ अग्रेंट पार दे, मुलका नेको वास्ता ने रख़ो, कुछ लेंगी ने रख़ो, इदा ने हर मुल्क दी कोई खासियत है हर मुल्क दी बढ़ी होई चीज दी कोई खासियत है उस मुल्क दी ओ बढ़ी होई चीज दे विच ओथों दे मुल्क दा पूरा कल्चर होंदा है जो उनना दे पुर्खिया ने ओ ठीकनॉलोजी डिवेलप कीती है ओ कला डिवेलप कीती है ओ सारे सारी कला उदा एक्सपीरियंस उस चीज़े विच पाया हुंदा है वो भी खुबसूर्ती सामनों चाहिए दिया ना अमेरिका ने विच इसकर के ऐसी आइसोलेट नहीं कर सक दिया अपने आपनों सिरफ मेड इन अमेरिका दियो ते क्योंकि बारो भी ट्रेड होईगा सो नैशनल सिक्योरिटी नो त्यांच राख के उसी फैसले लब और ट्रेड पॉलिसी दे और जो भी बिजनस जुड़े होई मैटर्स ने बट फिर भी एक ओपन एकॉनमी चाहिए दिया क्योंकि जिक केस स्टेडी लेनी है ऐसी अर्जंटेना दिला सकते हैं अर्जंटेना किसे वक्त बहुत वड़ा मुल्क बहुत जादा तरक्की आफ़ता बहुत प्रोग्रेस कर रहा और एकॉनमी बले बले पर आईसलेशन वाल ले गाए उन्हों नमिया पॉलिसी बनाके और ऐस वक्त भी ऐसी की समदाई हो थे चौलदा पेसा रहा एकॉनमिक पॉलिसी नो लाके वर्ता रहा तो उदा नतीजा है कि आज करजे थले में, एकॉनमी थले थले हो चुकी है, बले बले तो थले थले हो चुकी है, क्यों? आईसोलेट, made in, made in, made in, saadai made in, बारो कुछ लेना देना नहीं, ए चीज आज दे मुलक देविच, आज दे दुनिया देविच नहीं चलेगी, क्योंकि ह अरेकनल ट्रेड रखना पाएगा, free trade ही जरूरी है, तो उस चीज नो देखते होए, ठीक है, national security दे मताबिक तो हनो अपनी ट्रेड पालिसीज जरूर बनाने हैं चाहिए दियाने, तो इस तो इलावा और बहुत सारे issues ने, जो इस वकत अमेरिका दी दर्थी देविटे चल पर ने, asylum, मतलब जड़े बारों आके वस्टना चौंदने अमेरिका देविच, उस asylum देविटे गाल बात करांगे, rules देविच, कानून देविच की कमियाने, उत्तो उत्तो अगल बहुत वदिया लग दिया के अमेरिका एक सोरे गया होते जाके वस्टो होते जाके सैटल हो, अग्दा देविच नहीं ना के गौर्मेंट आफ अमेरिका बहां खलेर के खड़ी है, आओ जी किते सी, जब भी पालो, वैलकॉम, अग्दा देविच नहीं है, बहुत लंबा चोड़ा प्रासेस है, उसनों कम्प्लीट करन तो बादी, तो हनों उत्तो इस रिजन्स शेप म सो एक मामला है, देखता प्या है, कि एदेविच की-की फ्लॉज ने, जड़ां देविच, असालम सिस्टम दे, जो रोक देने, किते न किते ठीक है, नैशनल सेक्यूरिटी दीविगा लॉंदी है, और बाइडन एड्मिस्ट्रेशन नो, और कामला हैरिस नो क्रिटिसाइज भी किता जा रहे है, इमिग्रेंट्स दे, इश्यूस दे उते, जो साउधरन बॉर्डर दे उते हो, कई साला तो लोग आ जा रहे हैं और इलीगल भी है, जिन्हों अपा कहने है, डॉंकी डॉंकी लाके भी पहुंच जान देने, उस गल करके भी क्रिटिसाइज किता जा रह होया, सो इस वोकत इमिग्रेंट्स दा इश्यू, एवी बाइडन पर शासन दे उते, एक साइन अफ इंटेरोगेशन, यानि के क्वेश्चन मार्क लगा होता है, कि कामला हैरिस एदे बारे अपने की व्यूस रख देने, और उदे मताबिक की कुछ होना चाहिए है, क्योंक इस तो से पैरा तो लाएके सिर तक पूरी ताकत लगाई हुई है, पर इस वकत इजड़ा क्रॉस बॉर्डर एक्टिविटी है, एदे उते, ओपोनेंट्स भी केड़ने ने पबलिक भी कालबात कर दी है, क्योंकि बाइडन पर शासन एदे उते, जो पॉलिस लाके होना है, कितना किते, क्या जान दे के तुसी सॉफ्ट कॉर्णर रख दे हो, जो अमेरिका वास्ते ठीक नहीं, इस तरह दियां, डिसकॉशन्स हैंगी आने, ते डॉनल्ड ट्राम्प ते बिलकुल सिद्धी चल देने, बिलकुल सिद्धा चल देने, इमिग्रेंट्स दे मामले देव जो ता, ओपन ने, कि मैंनों बनन दे हो सही, प्रेज़न्ट आफ अमेरिका, फिर देखियो, इमिग्रेंट्स दा, ओँ मैं देखूँगा, की की रूल्स बनो ना, खेर, ओबाद दियां गलाने, बन जानता ही है, उस तो बाद उगल होईगी, और इस वक्त जिदी नमी की था, तो अपागल कीती है, कामला हैरिस दी है, कैमपेंज दी, नवा नवा ही हो या है, जो जो आइन कीते हैं, जो जो बाइडन ने, उन्हों एंडॉर्स कीता, और ट्रम्प थे बहुत पहला हैं दी गेम खेड़ दे पहने, ते कामला हैरिस होने ही आए ने, और आउंते स सेट्स अफ अमेरिका दे वैच वाइट हाउस दी, रेस चल दी पही है, सन 2004 वास दे, मनी उदे विच किन्नीक मैटर करेगी, जो एक कमला हैरिस नो जादा सपोर्ट मिल दी पही है, ए पैसा किते खर्च करेगी पार्टी, एक क्वेश्चन मार का, और वाकिए ए जादा पैस अन दा, इस रेस दे उत्ते कुई असर पाएगा, कमला हैरिस नो पॉसितिव रिजल्ट मिलनगे, ते डानल ट्रम्प नो नेगटिव रिजल्ट मिलनगे, क्या ए प्रेजिडेंट दियां इलक्शन्स दे उत्ते और रिजल्टस दे उत्ते भी कोई असर पा सकदा, एक डिब सेप्टेंबर देविच जेडी मीटिंग होनी है स्तारा अठारा नो सेंटर पैंक दे बिग शॉट्स दी हो देविच की डिसीजन होना है ये भी नाल गल्ला ने तो हजार पच्ची देविच इंफलेशन नो बिलकुल चिल करवा देता जावे ओ आवे न ठीक है एकॉनमी स्लो दो डाउन हो सकती है इस सब करना सेंबने आउधियां पे याने बाट सब तो इंपॉर्टेंट जॉब मेर्किट जॉब मर्किट देविच गियारा मिलियन लोग एस साल देविच उन तक जॉब तो आउट हो इने बाइ बाइ और इक लख ब्यारी हजार जॉब्स एड हुई याने economy देविच मतलब एए है कि jobless जादा ने और नौकरियां काटने ए अगस्दा आंकडा है हम सेप्टेंबर चालदा पे अगस्द देविच एक लख ब्यारी हजार जॉब्स एड अप हुँदी याने हुण अपां एक जे विशलेशन करन दी कोशिश के रिए ता करोना वाइरस उनी वाइरस उनी या पैनेडेमिक तो बाद जो एए experience है एए process है जॉब्स दा इंप्लॉयर्स दा इंप्लॉई दा एक different experience है और रहे दे विच इस job market दे अंदर एंटर करना जॉब्स हासिल करना काफी मुश्किल हो चुका है जो लोग जॉब्स है कि ने उन्हावास्ते ठीक है एक चंगी situation है बट fundamentally इस तारा structure change हो चुका है जॉब्स मार्केट था हलाकि अमेरिका दी economy जॉब्स मार्केट दे हो जॉब्स ही ने न और जॉब्स करते पर ने और यह सारा structure fundamentally change हो चुका है और इस वक्त जॉब्स जाना एक आम गल हो रही है किसे वक्त किसे इनसान दी जॉब्स जान दी सी था उदे वास्ते बड़ी शर्म दी गल मननी जान दी सी समाज दे विच यह दान दी पैदा हो चुकी है और जॉब्स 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 जाना शर्म दी गल नहीं बलकि यह ते आज अमेरिका दे विच एक सारे अंदी common पहचान हो चुकी है common identity हो चुकी है और social media दे उते यह दे उते बहुत सारी अंकलना बहुत सारा content होंदा है यहने के social media content भी बले-बले है इस मामने दे उते so ए लाइफ बनी होई है इस वक्त अमेरिका दी तर्टी दे उते economy दी नाड़ा पागल करांगी जो artificial intelligence develop होई है निवीडिया company ने एक chip त्यार कीती है computer chip और American company है और इस chip दी खासियत है है कि एक करांटी लेके आगई है इस नमे युग दे विच technology दे विच और इस करांटी दा असर और फाइदा चाइना नो मिलन वाड़ा है जे ओ इस chip नो अपनी military वास्ते इस्तेमाल करता है तो उनना दी military बहुत अग्गेवद सकती है technology कली और चाइना हर ही ले हर तरीके ना ये चिप हासिल करना चाहूंदा है अपनी ये जिए फोर फ्रंट companies दुनिया जी काम कर दिया ने अमेरिका जी काम कर दिया ने उनना दे जरीए या smuggler जरीए भी smuggling भी हो सकती है तो अमेरिका इस काल नो लेके बहुत सादा alert है और इस चिप दे business नो control करना चाहूंदा है ताकि ये चाइना तक ना पहुंच सकी क्योंकि चाइना तो रश्या तो नॉर्थ कोरिया तो एक threat महसूस करदा है और अपनी space army नो भी क्या है अमेरिका ने के तुसी हर तरह ने हालात नो कापू करनवास दे त्यार रहो बट ए जड़ी modernized chip है ए चाइना दी military नो भी modernize कर सकती है इस करके अमेरिका है दे उते full control करना चाहूंदा है So that is the case of technology नाड़ा पह गल करांगे students दी अपा जान दे हाँ high school दे वेच जो एक 14 साल दे बच्चे ने गोरी चलाई और मारे गए बच्चे और वड़े भी मारे गए गान कल्चर दे होते सिद्धी का लाई और दे वेच उनकी changes होने हैं चाहिए ने parents इस कालनों लेकिं बहुत साथ है चिंता भी कर दे पर दे डिबेट भी है काल बाद भी है पूरे अमेरिका दे वेच एक बैस छीड़ी होई है कि बार बार एक टनामा बार बार एक टनामा एक रुकन दा नाई नहीं ले दिया परिया जो एक गन कल्चर दे उते कुछ फैसला होना चाहिए और हो सकता है कमला हैरिस ऐस बार प्रेज़ेंट ऑफ अमेरिका बन देने तक कुछ ना कुछ सॉलिड बिल एदे उते आन कुछ कानोन बने क्योंकि जो बाइडन कमला हैरिस जो नो इस सोच देने कि गन कल्चर दे उते काबू होना चाहिए और इस वकत जिस बच्चे ने गोली चलाई सी उते फादर इस वकत उना दे उते ट्राइल चलता प्या हीज इन चेल और कोट दे पेशी हुई होई हुनना नो मायूस दिखाई देते हो ता दिखाई देना ही है हुन देखो कोट ना देऊते जडे चार्जिस लगाउं दा है उधे उते की सेंटेंस हुन देने और गल किते तक पहुंच दिया ये स्कूल दा हाड है ते नाल स्कूल दा ये भी हाल है कि फोन यूज करन दे उते बैन फोन यूज जड़े मुबाईल अपा लाइफ हिर दे हाँ बच्चे उन्हों स्कूल दे विच ना इस्तेमाल करन स्कूल दे आसपास ना इस्तेमाल करन उदे होते बैन इस वकत आठ स्टेट्स ने लगाया है अमेरिका दे विच बैन कीता है इसनों और एसदा स्टुडेंट्स दी लाइफ दे वी असर पहना था फ्लोरिडा दा स्कूल काफी अफ्लोरिडा दा डिस्टिक दे विच और काफी चर्चा दे विच है एगाल के तकरीबन पैन ही कार दे गएने सैल फोन्स स्कूल दे विच उन एसदा स्कूल दे वातावरन दे उते बच्चे दे लाइफ दे उते ते स्टडिस दे उते की असर पहना है और एक्सपीरियंस की होना है इस सारे बच्चे नो एए एक डिबेट दा विशा बढ़ाया हुए है कुछ लोग केंदे ने कि सारी स्टडिस दे अचकल आँनलाईन आप बच्ची स्टडि दे विच पिच्चे रह सकते ने हर चीज दे पाक दे विच भी गलना होसके लियाने हो दे खिलाफ की गलना होसके लियाने गलता है यह कि तुसे यूस कीमे कर दे ओ, मुबायल फोन चंगा बनाओगा है यह आसी देख देपा है डार्नल्ड ट्रम्प दी लाइफ दे उते अटायक होंदे है वह भी गन कल्चर दा ही हिस्सा है और इस देख देए युनाइटिड किंड़म दे विच जो हुए दस दिन रॉइट्स होए वह यही सोशल मीडिया दे किसे ने गलत पोस्टिंग कर देती है। और भी इदाने कई एक्जैम्पल्स देते जा सकते हैं। सोशल मीडिया दा गलत इस्तेमाल होगा। सो इस सब चीज़दा अमएरिका देता थी देते हुदे चल दे आप यहां पोगाने सैलफ़ोन नो लेके एस सब इस वकत की नमें डिसीजन्स होने ने एदे उते सारी काल चल दी पोगाया है। अप इंग्लेंड दिकाल कीती है और इस वोकत इंग्लेंड ने एक फैसला कीता है जो इसराइल नो हत्यार सप्लाई हो रहे ने तकरीबन उन्हाने 350 आर्म्स देविच्चों 30 आर्म्स सिस्पेंड कर देते हैं नहीं देते जान क्योंकि इस दिनाल इंटरनेशनल लाव वाइलेट हो सकता है इंटरनेशनल लाव हुद काण हो सकता हुद कि रहे खिलाफ लिता है कि इसराइल नो ए खतरनाग डेडली वैपनिस ना देते जान तकरीब 354 ती दी एसाइनम्मेंट बिलकुल कैंसल कर देती गौर्मिंट दे उते प्रेशर पे आ होया है पबलिक दा के स्टॉप देस वार सीज फायर करो और हमास नाल सारी काल बात करो जो फिलिस्टिन ना मसला है जो भी मसले ने स्टॉप करो बहुत हो गया और नितन यहू इस कालों नहीं मन रहे और असीय सारे जान दे है कि जो यूके ने कीता है एज़ा वाकि कोई असर पाएगा सीज फायर वल मामला वदेगा इंटरनेशनल क्यमेनिटी जोर पाएगी वाकि ही इसराइल नो रोकेगी या फिर एक आम गाला है जैस्चर है वह यह ता चल दा ही ने दा कोई गाल नी एज़ा रोक देता दे कि दरो गोर हथियार आज़ाएगे जी एक गाल है ते फिर ते कुछ कह नहीं सकते कि अग्ये की होना है और दूसरा युद खैर एदे विच एक होर इंपॉर्टन गाल भी हों दी है घाजा दे विच बच्चे आंदा ठीक है वैक्सिनेशन भी चलदा भी है नाल बच्चे आंदी स्कूलिंग खराब हो गई है एदूसरा साल जा रहा है बच्चे स्कूल नहीं जा रहा है की करेंगे एजुकेशन दा की बनेगा एभी एक बहुत वड़ा सवाल है नाल सवाल ये भी चलदा कि जे असी युक्रेन दी गल करिये ते युक्रेन वाले जैलिन सेंग की होते बेलकुल ही पता नहीं किस सोच दे तुले होईने तबाई दे तुले होईने और हत्यार देओ मैं दुश्वनानू और वार करना है टेमोक्रेटिक तरीके नालवी उनना दे उते प्रेशर पाऊ वार दे नालवी प्रेशर पाऊ ऐस तरह असी प्रेजडेंट पुतिन नू मजबूर करदा मांगे सीज फायर करना वास्ते मॉस्को दी वार मशीन नू तोड़के रखदा मांगे मतलब रेड लाइन जड़ी है यह इंटरनेशनल लॉ है उदे चे रेड लाइन हुन दी या कि तुसी एस तो अगे किसे होड़ दे सेक्टर च नहीं जा सकते मुल्क दी हाद है उस दी भी परवाना करो अमेरिका मैंनो लॉंग रेंज दे हत्यार दवे मैं रेड लाइन लॉ क्रॉस करके रशिया देंदर अटैक मारना चौना मतलब किस तरह दे सोच लेके और रशिया वह अपनी गल कर दा है कि आके तद दे असी केड़ा त्यार नहीं है गे साड़े कोल केड़ा हत्यार नहीं है गे एवी गला नाल चल दी हैं पहियां ने मतलब बिल्कुल स्ट्रीट फाइट दे उत्ते आगे ने जिवें दो लड़ाके मुंडे ना गड़ी छे लड़दे होन ओ हिसाब हो चुक कहोन और अमेरिका कहने दा भाई आज यदे लांग रेंज दे वेपन तूं मंगदा पे हां इदे नाल कोई गेम चेंज नहीं होने कोई बहुता फाइदा नहीं होना एफ सोड़ा तेरा पहला एक जा चुक है जो आसी तरह नहीं देता सी है जी होर असाइन्मेंट्स मिलन दी आस तू रख असी वादा कीता है पर देखते हैं असी भी अपना देखना है इदर इलेक्शन से सिड़ते हैं ते उद्धर तेरे नल युदे देवेच भी असी शेकन कीता हुए है पर जो तू एक गला ये जो प्लान्स देंदा पे हैं गेम चेंज नहीं करनगी है गेम चेंज किसे होता ही होनी है वो बैट के कलबात ही होनी है पर जिए तो कलबात दी गल करो ओ तो जैलन सेंकी फिर ये मेरे दस पॉइंट्स अपने टैन पॉइंट्स लेके आए हुए इन आप ते कलबात करां मेरे हिसाब होना चाहिए है, सारी शांति स्थापना होने चाहिए है, और सारी निकोशीएशन्स होनी चाहिए ने रशीया देना आता ड़ा कई भाडते एक्सपर्ट केह देने हैं कि लगा है कि ऐ इनो अ मीडिया दुनिया तो ने न किसे सीरियल चंदा ने काम कीता सेगा युक्रेन दे, कोई टेलिविजन सीरीज, कोई सीरियल, वो देचे प्रेज़ेंट ऑफ युक्रेन बने सी, और वो देच काफी पॉपलर होए, और उस तो बाद बिना वोटना तो ही, बिना इलेक्शन तो ही जयते के, मतलब एक है कि बहुत पॉपलर हो गए, और वो बेस बने इना दे, जयते देचे, और इस स्टार बन गए, होन ए प्रेज़ेंट बनन तो बाद भी अपने आपने आपनों स्टार समय देपेने, होन ए सच मुछ दी दुनिया है, यह वो टीवी इंडस्ट्री दी, सीरियल वाली दुनिया थोड़ा है, ओ सीरीज थोड़ा है, कि तुस तुसी इस सोच नो चेंज करो, ऐस तरह नहीं चलना, क्योंकि इंटरनेशनल कुमुनिटी कहीं दिया, कि बैट की टेबल ते गाल होगी, कुछ तुसी अपनी सुनाओगे, हर बंदा अपनी सुनाएगा, ताहीं की फैसला होगा, युनाइटेड नेशन्स और्गनेज़ेश वर्ड, रील वर्ड ना लो, बिलकुल डिफरेंट होंदा है, इस कालदा अंदाजा उननों होन तक हो जाना चाहीदा है, दो साल तो जादा हो चुके ने, इस जंग नो, सो इस सुकत स्थित्थी ए बनी हुई है, सो जंगा मी चल दियां पही है, एकॉनमिक वार भी चल दी एबड़े मसले ने, स्कूल लाँ दे, बड़े मसले ने, जंदगी दे, बड़े मसले ने, आम इनसाना दी जिनदगी दे, दो महीने, तो जादा हो चुके ने, कामला है, इस गेम दे विच्छ पूरी तरह नर्ड आए हो है, उनने एक बात, कितन में जानन दी ए, एवी पेइल दे बीच उं मिलके देश नो किद्डर लैके जाना चाहुते एं मिलके देश नो किद्डर लहना चाहुते लौट करें पार्टिनह सपोल्ट करते ने वह covenant यह था आई कि अधीर्जार। पारत दितती दा कि इस वोकत डेमोक्रेसी देनाते सब नो मिलके इंडिया वास्ते पारत वास्ते काम करना पाएगा क्योंकि इस वोकत अस्तिती नाजुक है क्योंकि जित्तों तक आसी देखी एक करजा पारत दे उते काफी है और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने बार बार इस गाल दे उते पारत नों क्या भी है कि तुसी जरा अपने करजे वाड़े साइड नों देखो क्योंकि ए किस्तना उतारना है करजा ये सारा कुछ तो हमनों देखना पहना है अफकोर्स तो इसी गाल कर देओ कि असी दुनिया दी पंजवी सब्तो वड़ी एकॉनमी या ते तीसरी सब्तो वड़ी एकॉनमी या बनना चौने या और असी उसते वास्ते कोशिश कर दे पहा है इंटरनेशनल मॉनेटरिर फंड वाल ये भी कहना है कि ठीक है कोशिश करना ओके सही है कई मुलका नों पूरी दुनिया नों वेदा फाइदा हो सकता है नाल दी नाल दोसी एवी देखो के करजा है ठ्वाड़े उते और इस वोकत ठ्वाड़े देश दे अंदर घरीबी दी स्थिखी है पुख मरी दी स्थिखी है इवी तहों देखना पएगा और नाल एक्सपर्ट से भी मन देने के इंडिया नो यह भी देखना पएगा कि गवांडी मुलकाने नाल उदे संबंध किद्धा देने और देश दे अंदर वादावरण किद्धा देने जनता की चौंदी है दूसी भी अपने विचार सानों जरूर इंबॉक्स करो एंदा मुद्यान दे होते कुछ और भी करना चाहूं देओ वो भी सानों जरूर इंबॉक्स करो साथा चैनल पंजाब मिल यूसे टीवी सब्सक्राइब करो इंडिया इंटरनेशनल मैहा संजीव यश्खना साश्रीका